बच्चों, आपको सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन में आने वाले वाक्यांश को आप पहले देखें क्या क्या आ रहे हैं, उसके आउटलाइन बना रहा हूँ। सभापति महोदय, ये सभापति वो म से काट दें, सभापति महोदय। सदन के सामने, ये सदन लिखा और सामने के लिए सिर्फ सर्कल सा लगाना है आपको, और ये सब पे अप्लाई करना है। ये एकदम मास्टर आउटलाइन है। जैसे राष्ट्रपति के सामने सर्कल सा लगा दिया, प्रधानमंत्री के सामने सर्कल सा लगा दिया। मैं समझता हूँ कि आपको सिर्फ इसमें मैं हूँ की करना है, ये की लगा हुआ हूँ की, मैं हूँ कि, इससे आपको बढ़ना है। मैं समझता हूँ कि बहुत ही एडवांस आउटलाइन है और काफ़ी स्पीड की आउटलाइन है, इसको आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही अच्छे से लिख पाएंगे। स्थान दिया गया है, स्थान ऐसा ही बना सकते हैं, स्थान दिया गया है, या फिर स्थान का हमारे पास सब चिन्ह है, स्थान दिया गया है। प्रचार और प्रसार के लिए, प्रचार और प्रसार के लिए। फिर भी, फिर और भी को बड़ा करते हैं, फिर भी। इस दिशा में, इस दिशा में। कहना चाहता हूँ कि, कहना चाहता हूँ कि। इस काम के लिए, इस काम के लिए। अधिक से अधिक, अधिक से अधिक, कम से कम, लाइन के ऊपर कम से कम। अगर एक से एक आए तो लाइन को टच करके लिखना एक से एक। कर सकती है, कर सकती है। इसके अलावा, इसके अंदर के लगाओ और ल वो कर दें। इसके अलावा इस प्रकार की, इस प्रकार की स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता का शब्द चिन्ह हमारे पास स्वतंत्रता, और यहाँ ब से काट दें इसको, स्वतंत्रता के बाद। आगे देखें, काम किया जाना चाहिए, काम किया जाना चाहिए, किया गया है, किया गया है, किया जाना चाहिए, हो रहा है, बात करते हैं, बात को अदा करें, बात करते हैं। सरकारी कर्मचारियों, सरकारी कर्मचारियों समाप्त करने के बाद, समाप्त का सब चिन्ह है और करने के लिए हमको डिजाइनिंग करके इसके पास ब को आधा कर दें, समाप्त करने के बाद। दूसरी बात, लाइन को काट के तक आंकड़ा लगा दें, इसे दूसरी बात, ये तक आंकड़ा लगा, ध्यान रहें। अहिंदी भाषी ऊपर बनाएँ, अहिंदी भाषी, अगर हिंदी भाषी हो तो लाइन को काट के हिंदी भाषी। अब प्रश्न यह है कि, अब प्रश्न यह है कि <clears throat> हिंदी साहित्य सम्मेलन, हिंदी साहित्य सम्मेलन <clears throat> अपने हाथ में लेती है, अपने हाथ को आधा करें, में लेती है। कई समस्याएँ, ये सिया लगाएँ यहाँ और ये इस तरह से लगा दें तो कई, कई का सब चिन्ह हो गया, कई समस्याएँ। स्वतंत्र होने के बाद, स्वतंत्र होने के बाद ब को आधा करते हैं, प्रयोग किया जाना चाहिए, प्र ग प्रयोग यहीं से किया जाना चाहिए। तो बच्चों ये आउटलाइन इस डिक्टेशन में आ रही है। अब आप इसको स्पीड से <clears throat> लिखें और फिर मैं आपको उसका डिक्टेशन देता हूँ ताकि आपको आराम से लिखने में परेशानी नहीं होगी। सभापति महोदय, सदन के सामने मैं समझता हूँ कि स्थान दिया गया है प्रचार और प्रसार के लिए, फिर भी इस दिशा में कहना चाहता हूँ कि इस काम के लिए अधिक से अधिक कम से कम कर सकती है। इसके अलावा इस प्रकार की स्वतंत्रता के बाद काम किया जाना चाहिए, किया गया है, किया जाना चाहिए, हो रहा है। <clears throat> बात करते हैं सरकारी कर्मचारियों समाप्त करने के लिए। दूसरी बात, अहिंदी भाषी, उसी तरीके से हिंदी भाषी। <clears throat> अब प्रश्न यह है कि हिंदी साहित्य सम्मेलन अपने हाथ में लेती है कई समस्याएँ स्वतंत्र होने के बाद प्रयोग किया जाना चाहिए। बच्चों ये आउटलाइन मैंने आपको बताई, इन आउटलाइनों को आप अच्छे से प्रैक्टिस करें, लिखें और फिर डिक्टेशन को आप स्पीड से लिखेंगे तो कोई तकलीफ नहीं आएगी। अब मैं आपको सौ शब्द प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ, इसको लिखना है आपको।
हाँ यस स्टार्ट। सभापति महोदय, सदन के सामने जो विधेयक लाया गया है उसको लाने के लिए मंत्री महोदय ने बहुत परिश्रम किया है। उसके लिए मैं समझता हूँ कि यह सदन उनको धन्यवाद देगा। संसार में जितने भी देश हैं उनकी अपनी अपनी राष्ट्रभाषा है। हमारे संविधान में हिंदी को राष्ट्रभाषा का स्थान दिया गया है। यद्यपि हमारी <clears throat> सरकार ने हिंदी के प्रचार और प्रसार के लिए बहुत प्रयास किया है, लेकिन फिर भी इस दिशा में जो काम किया जाना चाहिए था वह नहीं किया गया है। <clears throat> हमारे देश को आज़ाद हुए तीस वर्ष से भी अधिक हो गए हैं, लेकिन सरकारी कामों में हिंदी का जितना प्रयोग किया जाना चाहिए था उतना अभी तक नहीं <clears throat> हो पा रहा है। यह हम सबके लिए <clears throat> दुख की बात है। संसार में जिन देशों की भाषा अंग्रेज़ी नहीं है, उन देशों के जो भी राजनेता हमारे <clears throat> देश में आते हैं वे हमारी भाषा में बात करते हैं, लेकिन हमारे देशवासी जब भी विदेशों में जाते हैं वे <clears throat> अपनी भाषा में बात करने की बजाय अंग्रेज़ी में बात करने में गौरव समझते हैं। हमें सरकारी कर्मचारियों के <clears throat> दिमाग से इस भावना को निकालना है। इसलिए मैं मंत्री महोदय से पूछना चाहता हूँ कि उन्होंने इस भावना को समाप्त करने के लिए अब तक क्या प्रयत्न किया है। <clears throat> दूसरी बात, मैं यह कहना चाहता हूँ कि हिंदी के प्रचार, विकास और अहिंदी भाषी क्षेत्रों के लोगों को हिंदी का ज्ञान कराने के लिए यह आवश्यक समझा गया कि इस काम के लिए एक संस्था हो। पहले हमारे <clears throat> संविधान में इसके लिए दस साल की अवधि रखी गई थी, लेकिन दस साल समाप्त हो जाने पर यह अनुभव किया गया कि हिंदी का जितना प्रसार और विकास होना चाहिए था वह नहीं हो पाया है और उसके लिए ज़्यादा समय देने की आवश्यकता है। अब प्रश्न यह है कि <clears throat> हिंदी का विकास और प्रचार अधिक से अधिक और कम से कम समय में कैसे किया जाए। हिंदी साहित्य सम्मेलन एक ऐसी ही संस्था है जो इस कार्य को कर सकती है।
लेकिन आपसी झगड़ों के कारण हिंदी साहित्य सम्मेलन अपना कर्तव्य पूरा नहीं कर पाया है। यदि हिंदी के विकास और प्रसार का काम सरकार पर छोड़ा जाता है तो इस सरकार के पास इतने अधिक काम हैं कि <clears throat> वह हिंदी के प्रचार और प्रसार का काम नहीं कर सकती। सरकार जिस काम को करना आवश्यक समझती है, उसको अपने हाथ में लेती है। इसके अलावा उसके सामने और भी कई समस्याएँ होती हैं। इसलिए <clears throat> यह समझा गया कि हिंदी के लिए इस प्रकार की एक संस्था होनी चाहिए जो इस काम को करे और हिंदी के पक्ष में लोकमत बनाए। हिंदी साहित्य सम्मेलन एक ऐसी संस्था है और हम समझते हैं कि हम समझते थे कि भारत के स्वतंत्र होने के बाद हिंदी का विकास तेज़ी से होगा। हमें यह आशा थी कि स्वतंत्रता के बाद सरकारी कामों में हिंदी का प्रयोग किया जाएगा। धन्यवाद।